ठंडा या गर्म चोट के लिए आपका पहला कदम क्या होगा गलत फर्स्ट एड आपकी तकलीफ बढ़ाते हैं और ऐसे पेशन्ट में रोज अपनी OPD में देखता हूँ तो आईए आज इस वीडियो में मैं डॉक्टर जय आपको बताऊंगा कहा लगाना है ठंडा बर्फ और कहा करनी है गरम सिकाई पर उससे पहले मेरे चैनल फैमिली डॉक्टर जय को सब्सक्राइब कर ले तो चोट लगने पर सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि चोट किस प्रकार की है यह जानना महत्वपून है क्या यह एक नई चोट है या पुरानी नई चोटें और पुरानी चोटें अलग-अलग प्रकार के उपचार की मांग करती है क्या सूजन है या दर्द ज्यादा है सूजन और दर्द की तीवरता भी उपचार के तरीके को प्रभावित करती है यह समझ कर ही हम यह तय कर सकते हैं कि cold compression करना है या गर्म सिकाई करनी है cold compression जिसे हम आम तोर पर आइस पैक या ठंडे पानी से करते हैं चोट के तुरंत बाद बहुत फाइदे मंद होता है अगर चोट नई है और उसमें सूजन हो रही है तो cold compression ज्यादा फाइदे मंद होता है cold compression सूजन को कम करने और दर्द को नियंतरित करने में मदद करता है ठंडा उपचार विशेश रूप से खेल के दौरान लगी चोटों के लिए बहुत उपयोगी होता है इसे हम आम तोर पर मोच, खिंचाव या किसी भी तरह के जोरदार जटके के बाद इस्तेमाल करते हैं यह मांस्पेशियों और जोडों की चोटों के लिए भी प्रभावी है cold compression रक्त वाहिकाओं को सिकोडता है जिससे सूजन कम होती है यह रक्त प्रवाह को धीमा करता है और सूजन को नियंतरित करता है यह चोट के बाद होने वाले नुकसान को कम करने में मदद करता है और जल्दी ठीक होने में सहायक होता है गर्म सिकाई जैसे कि गर्म पाने की बोतल या heating pad मांस्पेशियों की जकडन और दर्द को दूर करने में मदद करता है यह एक सरल और प्रभावी तरीका है जो घर पर आसानी से किया जा सकता है पुरानी छोटों और मांस्पेशियों में अकडन होने पर गर्म सिकाई ज्यादा आराम दायक होती है गर्म सिकाई से मांस्पेशियों को आराम मिलता है और रक्त प्रभाव बढ़ता है जिससे दर्द और अकडन कम होती है बहतर रक्त प्रभाव से मांस्पेशियों को अधिक oxygen और पोशक तत्व मिलते हैं जिससे वे तेजी से ठीक होती है गर्म सिकाई पुरानी चोटों जैसे कि पीठ दर्द या गर्दन में अकडन के लिए बहुत उपयोगी होती है यह मानस्पेशियों की कठोरता को कम करने और गतिशीलता को बढ़ाने में भी सहायक है यह व्यायाम से पहले मानस्पेशियों को गर्म करने और चोट से बचाव के लिए भी व्यायाम के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है गर्म सिकाई से मानस्पेशियों की लचिलापन बढ़ता है जिससे वे अधिक प्रभावी धंग से काम कर पाती है Section 4. सही तापमान पर असल में कितना थंडा कितना गर्म Cold compression करते समय ध्यान रखें कि बर्फ को सीधी तवचा पर न लगाएं हमेशा एक पतले कपड़े में या प्लास्टिक की थैली में बर्फ लपेट कर ही इस्तिमाल करें थंडा उपचार 15-20 मिनट से ज्यादा न करें गर्म सिकाई भी 15-20 मिनट से ज्यादा नहीं करनी चाहिए और तापमान इतना गर्म होना चाहिए कि तवचा जलना जाए Section 5. सावधानी कब नहीं करें ये उपचार ये जानना महत्वपूर्ण है कि कब थंडा या गर्म उपचार नहीं करना चाहिए कुछ स्थितियों में थंडा या गर्म उपचार हानिकारक हो सकता है ये उपचार कभी-कभी दर्द को बढ़ा सकता है या अन्य समस्याएं उत्पन्न कर सकता है जिन लोगों को मधुमे रक्त संचार संबंधी समस्याएं या तवचा की संवेदन शीलता है उन्हें ठंडा या गर्म उपचार करने से पहले डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए या विशेश रूप से महत्वपून है क्योंकि इन स्थितियों में उपचार से जटिलताएं हो सकती है गर्भावस्था के दौरान खुले घावों पर या फ्रैक्चर होने पर भी इन उपचारों से बचना चाहिए इन स्थितियों में उप्चार से स्थिती और बिगड़ सकती है अगर आपको अपनी चोट की गंभीरता के बारे में कोई संदेह है तो हमेशा डॉक्टर से परामर्ष लें सही मार्ग दर्शन और उप्चार से ही आप अपनी चोट को ठीक कर सकते हैं और जटिलताओं से बच सकते हैं तो बने रहे मेरे साथ यानि डॉक्टर जय के साथ और भी सही सेहत की जानकारी पाने के लिए